क्या आप भी किसी फाइबर वाले लड्डू की तलाश में हैं? क्या आपके समोसे भी अगले दिन रखने के बाद में लूज हो जाते हैं या उतने क्रिस्पी नहीं रहते हैं जितने फ़र्स्ट डे थे या बाज़ार जैसे नहीं बनते हैं या फिर इमली की चटनी आपकी बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। तो दोस्तों, Pratibha's tasty kitchen में बहुत बहुत आपका स्वागत है। आज मैं इन्हीं टिप्स और ट्रिक्स के साथ आपको बताऊँगी, तीनों रेसिपीज़ बताने वाली हूँ। और यदि आपको मेरी कोशिश पसंद आती है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम समोसे की स्टफिंग तैयार करेंगे। तो समोसे की स्टफिंग तैयार करने के लिए हमने एक टेबल स्पून तेल लिया है, उसमें डाला है ग्रेटेड किया हुआ अदरक, हरी मिर्च और जीरा। इनको हम अच्छे से भूनेंगे जब तक कि ये अच्छे से ब्राउन से हमको दिखने नहीं लग जाएँगे। उसके बाद में दोस्तों हम अपनी स्टफिंग को इस तरह तैयार करेंगे कि हमारी स्टफिंग है ना बहुत टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले डाल दिया है धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, अमचूर पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। और इनको हम डाल करके क्या करेंगे कि बहुत अच्छी तरह से चला देंगे। और ये देखिए हमने अच्छे से चला दिया ताकि जो हमारा अदरक और मिर्च है ना उसमें मसाले मिल जाए। अब यहाँ पर आती है ट्रिक नंबर वन। समोसे के आलू को कभी भी आप एकदम से आलू के पराठे जैसा मैश मत कीजिए, उसको ऐसे बारीक बारीक टुकड़ों में काटिए और फिर आप उससे स्टफिंग तैयार कीजिए। देखिए कितनी बढ़िया समोसे बनते हैं। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर बॉईल की हुई डाल दी है मटर और उसके बाद में डाला है थोड़ा सा चाट मसाला और हमने डाला है यहाँ पर ब्लैक पेपर, काली मिर्च पाउडर और डाल करके हरा धनिया डाल दिया और इसको अब हम होने देंगे ठंडा। जब तक ठंडा हो रहा है तब तक हम लगाएँगे मैदा। यहाँ पर हमने लगभग आधा किलो ली है मैदा। डिपेंड करता है कि आप कितने समोसे बनाना चाहते हैं, उसी के अनुसार लीजिए। इसमें डाल दिया थोड़ा सा नमक नमक और अजवाइन डाल करके। ट्रिक नंबर दो, दूसरी ट्रिक है कभी भी समोसे में आप है ना तेल का मोन मत लगाइए, घी का मोन लगाइए, उसे गुनगुना कीजिए और घी का लगाइए। मैं इस बार आगरा गई थी, वहाँ पर मैं हलवाई से ये वाली ट्रिक पूछ कर आई हूँ और वास्तव में मैंने जब इसको प्रयोग किया ना तो मेरे समोसे बिल्कुल अगले दिन तक भी वैसे ही क्रिस्पी बने हुए थे, बिल्कुल बाज़ार वाला टेस्ट आएगा। धीरे धीरे आटा डालते हुए आप एक टाइट सा डो बनाएँ, लूज़ बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और जो हलवाई ने मुझे बताया उसने यही बताया कि जब हम तेल का मोन लगाते हैं ना तो जो हमारा डो जो है samosa है वो लूज हो जाता है। और इसके साथ ही आती है हमारी ट्रिक नंबर तीन। तीसरी ट्रिक है दोस्तों कि जो आप इसकी पूड़ी बेलेंगे ना वो पूड़ी ओवल शेप में बेलिए, बिल्कुल गोल मत बोलिए बेलिए कि आप एकदम रोटी जैसा बेल लें। आप इसे ओवल शेप में बेलिए, इस तरह से इसको बीच से कट कर लीजिए और रख करके हाथ पर इस तरह से इसका कोन जैसा बनाइए, फिर स्टफिंग भरिए। ये देखिए इस तरह से हमने स्टफिंग भर ली इसमें और चारों तरफ फिर से आप पानी लगाइए और इस तरह से samosa बना दीजिए। किनारे पे यदि थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि फैला हुआ है तो आप उसको फोल्ड, ये देखिए इस तरह से आपको रखना है। समोसे का जो कोन है ना उसको आउटर साइड में उसको ओवल साइड और अंदर की साइड में पॉइंट वाला। और इस तरह से हमने सारे समोसे लिए बना और गरम तेल में बिल्कुल स्लो आंच में आपको डालना है ये समोसे। डाल करके इनको धीमी आंच पर सिकने दीजिए धीरे धीरे और जब ये इस तरह से गोल्डन कलर के हो जाएंगे ना ब्राउन से, तो आप इनको निकाल लीजिए बटर पेपर। ये देखिए कितने बढ़िया टेस्टी और क्रिस्पी बने हैं, तो आप भी बना सकते हैं। इसके साथ ही अब हम बना रहे हैं यहाँ पर अमचूर पाउडर से चटनी। इमली की चटनी में पानी ज़्यादा होता है तो कई बार ना लॉन्ग पीरियड में वो ख़राब हो जाती है। एक कप लीजिए अमचूर पाउडर, उसमें पहले डालिए एक कप पानी, फिर अमचूर पाउडर को अच्छे से मिला लीजिए। अगर आप एक साथ पानी डाल देंगे ना तो जो उसमें लम्स होंगे वो ठीक से नहीं हो पाएंगे। तो आपने इस तरह से हमने तीन कप डाला पानी। पानी के बाद में हमने यहाँ पर गुड़ डाला है। गुड़ डालना है हमको लगभग दो कप, यानी एक कप खटाई और दो कप गुड़ और तीन कप पानी। हमें गाढ़ा लगेगा तो हम पानी और भी बढ़ा सकते हैं। इसके साथ ही जब ये अच्छी तरह से गुड़ हमारा धीमी आंच पर मेल्ट हो जाएगा ना, तो हमें डाल देना है इसमें काली मिर्च पाउडर और डाला है हमने काला नमक। इसके बाद में जब ये ठंडा हो जाएगा तो हमें छान लेना है। छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कई बार गुड़ में ना बहुत सारे रेशे होते हैं जिससे हमारी चटनी ख़राब हो सकती है। ठंडा होने पर ढक्कन लगाइए और रख दीजिए फ्रिज में। आपकी पंद्रह बीस दिन एक महीने तक चटनी ख़राब नहीं होगी। इसके साथ ही हमने यहाँ पर खड़े मूँग लिए हैं। खड़े मूँग को एक कप खड़े मूँग को लेकर के लगभग चौथाई कप घी में हमने धीमी आंच पर रोस्ट कर लेना है और उसमें से जब वो ब्राउन से कलर के हो जाएंगे ना तो हमने निकाल लेना है। और फिर उसी कढ़ाई में हमने डाल दिए ड्राई फ्रूट्स। आप ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मर्जी के कोई से भी ले सकते हैं। और इसके बाद में लगभग पौन कप हमने गुड़ लिया, उसी कढ़ाई में गुड़ डाल दिया और इसमें लगभग दो टेबल स्पून के आसपास ही हमने पानी डालना है। हमें केवल गुड़ को मेल्ट करना है और कुछ नहीं करना है। और जो हमारे खड़े मूंग थे ना, जब वो ठंडे हो जाएंगे तो हम उनको इस तरह से पीस लेंगे। मिक्सी में पीस लीजिए, अच्छे से पिस जाते हैं। और उसके बाद में पीसने के बाद में हम क्या करेंगे कि जो हमारे ड्राई फ्रूट्स थे वो हम इसमें मिलाएंगे और उसके बाद में मिला देंगे हमारा गुड़। थोड़ी सी मैंने काली मिर्च मिलाई है उसको और पौष्टिक बनाने के लिए। और गुड़ को यहाँ पे भी छानना है और छानने के बाद में हम इसके बना लेंगे लड्डू। तो दोस्तों आप भी बनाइए, ट्राई कीजिए और अगर कोशिशें पसंद आ रही हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.